मैं ये बताना चाहूँगा कि मैं Dr Virendra Kale हूँ। मेरा काले आयुर्वेदिक पाइल्स हॉस्पिटल है दिघोरी Nagpur में, और पिछले 23 सालों से हम लोग गुदरोग विषय पर काम कर रहे हैं। और पाइल्स ये जो है एक कॉमन टर्मिनोलॉजी है, जैसे पब्लिक को पता चलता है कि पाइल्स मतलब गुदों की बीमारी, तो गुदमार्ग में पाइल्स करके कोई एक स्पेशल बीमारी नहीं होती है। गुदमार्ग की जो कॉमन बीमारियां हैं, मसलन मैं बोलता हूँ कि गुदमार्ग में 50-52 प्रकार की बीमारियां होती है और सभी का नाम कॉमनली अगर हम बोले तो पाइल्स होता है। एक्चुअली पाइल्स का मतलब ये होता है, पाइल्स मतलब एक कॉलम, जैसा हम लोग बिल्डिंग के लिए पाइल्स खड़े करते हैं ना, तो वो क्या है, these are the columns. तो ये जो कॉलम गुदमार्ग में बन जाते हैं, कुछ सूजन बन जाती है, उसके साथ में मस्से बन जाते हैं, या अंदर में सूजन आके जैसे अंदर में कुछ प्रोजेक्शन लाइक स्ट्रक्चर बन जाते हैं, उसको बोल रहे हैं हम लोग पाइल्स। तो गुदमार्ग में जो भी एक कॉमन से कॉल्ड कॉमन कॉजेस, कॉमन बीमारी, ये हो गया पाइल्स। मतलब पाइल्स हो गया मतलब गुदमार्ग में बीमारी हो गई। अब जैसे कि इंग्लिश में किसी ने बोल दिया पाइल्स, तो हिंदी में हो गया बवासीर, मराठी में हो गया मूलव्याध। मूलव्याध का भी मतलब वही होता है कि मूल में होने वाली व्याधि, गुदमार्ग जो हमारे शरीर का मूल माना जाता है, तो मूल में होने वाली बीमारी मतलब मूलव्याध। तो इसी प्रकार से ये कॉमन वर्ड है। पाइल्स बोले कि गुदमार्ग की बीमारी हो गई, ये हमारे समझ में आता है। गुदमार्ग में होने वाली जो बीमारियां हैं वो कोई स्पेसिफिक एज को टारगेट नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल, बच्चों में भी बीमारियां होती है, ओल्ड एज में भी बीमारियां होती है, यंग लोगों में भी बीमारियां होती है। तो इसका कारण यह है कि गुदमार्ग में होने वाली जो बीमारियां हैं वो एक नहीं है, कुछ स्पेसिफिक बीमारियां ऐसी है जो बच्चों में पाई जाती है, कुछ स्पेसिफिक बीमारियां जो है वो यंग लोगों में पाई जाती है, कुछ बीमारियां ऐसी है वो जो एडल्ट और ओल्ड एज में ही पाई जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बात करते हैं बच्चों में, तो बच्चों में एनोरेक्टल प्रोलैप्स या रेक्टल प्रोलैप्स या लैक्स म्यूकोजा या एनल पॉलिप, ये इस या fissure, these are the commons. जैसा आपका सवाल था कि गुदमार्ग में जो बीमारी होती है बच्चों में भी होती है क्या? हाँ, बच्चों में भी होती है। 3 महीने से लेके बच्चों में 8 महीने का बच्चा, 1 साल का बच्चा, 2 साल का बच्चा, ये हर एज में बीमारी होती है, लेकिन हर एज में अलग-अलग प्रकार की बीमारी होती है। यंग लोगों में अगर हम बात करते हैं तो यंग लोगों में यूजुअली लाइफस्टाइल से संबंधित बीमारियां होती है। जैसा कि हम लोग मानते हैं कि जैसा बच्चा 8वीं 9वीं तक तो ठीक है, एक लाइफस्टाइल प्रॉपर में रहेगा, बच्चा उठेगा, सवेरे नहाएगा धोएगा, स्कूल में जाएगा, बाहर का यूजुअली नहीं खाएगा और बाद में घर में आएगा, घर में माता पिता का सुनेगा और घर में खाना खाएगा। बट जैसा ही तुम्हारा 10th हो गया, 9th हो गया, वहाँ से तुम्हारा आजकल तो लाइफस्टाइल ऐसा हो गया है कि हर बच्चों को ट्यूशन्स, बच्चे ट्यूशन्स जाते हैं, वहाँ पे फिर उनका बाहर का खाना पीना होता है। बच्चों को हम लोग रोक नहीं सकते, वो पानी पूरी खाएंगे, वो दही वड़ा खाएंगे या बाहर के कुछ स्नैक्स खाएंगे। बहुत बार ऐसा रहता है कि बच्चे एक बार घर से निकल गए 9 बजे कि रात को ही 9 बजे 10 बजे घर में आएंगे, तो उनके लिए भी प्रॉब्लम हो जाता है कि घर से एक तो उन्होंने घर से कैरी करना चाहिए या मदर फादर ने घर से कुछ टिफिन देना चाहिए, लेकिन बच्चे सुनते नहीं है, वो प्रेफर नहीं करते, वो बाहर का खाना प्रेफर करते। तो ये जो लाइफस्टाइल बन गया अभी 9th class से लेके तो फिर बी कॉलेज हो गया, इंजीनियरिंग कॉलेज हो गया, मेडिकल कॉलेज हो गया, जब तक उनका लाइफस्टाइल है तब तक बच्चों में ये सब आदतें हो जाती है। बाहर का स्पाइसी खाना, बाहर का मतलब फूड्स खाना, खाने की इरेगुलर हैबिट होना, बाहर खा ली तो घर में ही नहीं खाना, और उसके बाद उनका चालू होता है कॉलेज लाइफ। कॉलेज लाइफ के बाद ऑफिशियल लाइफ, मतलब उनको जॉब लग जाते हैं। जॉब की भी पैटर्न वही होते हैं। आजकल ऐसा है कि पहले अगर हम लोग खेड़े गाँव की बात करें तो स्कूल या ऑफिस या घर तुम्हारा बहुत पास में रहेगा, एक दो किलोमीटर पे। बट मुंबई की बात करें, पूना की बात करें या Nagpur की बात करें तो आदमी का ऑफिस और घर इसमें इतना ज़्यादा अंतर होता है कि बहुत बार उनको ब्रेक में वापस आना पॉसिबल नहीं होता, या फिर वो टिफ़िन कैरी करना पॉसिबल नहीं कर, म, म, मतलब फेवर नहीं करते, तो बहुत बार उनको मजबूरी में बाहर खाना पड़ता है। तो ये जो बिगड़ा हुआ लाइफस्टाइल है कि हमने क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, हमने कितना सोना चाहिए, किस प्रकार की चीज़ें खानी चाहिए, तो ये जो लाइफस्टाइल बिगड़ा हुआ है ये होते हैं यंग एडल्ट में कॉजेस। अब थोड़ा सा अगर हम लोग सनाइल एज की तरफ जाए, मतलब ओल्डर एज की तरफ जाए, तो उसमें ऐसा होता है कि ज़िंदगी भर हमने काम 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 की, अब हमारा वो रूटीन बन चुका है कि हमको रात को जल्दी नींद ना आना, वैसे ही बुढ़ापे में रात को जल्दी नींद नहीं आती। हमने जो लाइफस्टाइल में गड़बड़ी करके रखे हैं तो उसके कारण हमारे पेट में ऑलरेडी एब्डोमेन में, इंटेस्टाइन में कुछ प्रॉब्लम्स हो चुके हैं। हमारा कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम सालों से चलते आ रहा है और बुढ़ापे में वैसे भी कॉन्स्टिपेशन की अ, मतलब कॉजेस प्रॉब्लम्स ज़्यादा होती है। तो उस समय में स्ट्रेनिंग करना, रात को नींद ना आना, तो सवेरे मोशन पास ना होना, या यंग एज के कुछ प्रॉब्लम चलते चलते हुए घिसते घिसते हुए आएंगे और बाद में प्रॉब्लम्स बढ़ेंगे। तो ओल्ड एज में भी जैसे रेक्टल प्रोलैप्स हो गया या हेमोरॉइड्स काफ़ी मात्रा में बढ़े हुए हुए, या फिर यंग, यंग एज में आपने जो गलतियाँ की, ज़्यादा सीटिंग हुई, लैक ऑफ एक्सरसाइज हुआ, अब बाहर का खाना हुआ, तो उसमें बुढ़ापे में भी ऐसे कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं। तो जैसा कि आपका सवाल था कि किस एज में पाए जाते हैं, तो मेरा ये कहना है कि पाइल्स का जो प्रॉब्लम है वो आप तीन महीने से बच्चे से लेके तो अस्सी नब्बे साल या सौ साल की उम्र जब तक आपकी ज़िंदगी है तब तक ये प्रॉब्लम्स होते हैं, लेकिन हर वक्त प्रॉब्लम अलग-अलग रहते हैं। इसलिए ये नहीं होता कि मैंने आपके बेटे, बेटा मेरे पास आया और मैंने उसको दवाई दे दी है तो बाप सोचेगा कि हाँ मेरे बेटे को तो ये दवाई दी थी, चलो मैं भी ये दवाई ले लेता हूँ, या दादाजी को मैं यही दवा दे देता हूँ, तो ऐसा नहीं चलेगा। क्योंकि गुदमार्ग में हम लोग जिसको पाइल्स बोलते हैं वो कोई एक बीमारी नहीं है। गुदमार्ग में पचास बावन प्रकार की बीमारियाँ होती है जिसको हम पाइल्स से, ऑपरेशन से पाइल्स का इलाज संभव है। दूसरी बात यह है कि हमारा अस्पताल, मतलब मैं तेईस साल से दिघोरी में काम कर रहा हूँ, काले पाइल्स हॉस्पिटल का नाम से हमारा पहले से वही बैनर रहा है। हमारा पहला सबसे मोटो ये है कि हमने हमारे हॉस्पिटल के नाम पे लिखा Kale Ayurvedic piles hospital and laser surgery centre. पहले क्या लिखा हमने? आयुर्वेदिक पाइल्स हॉस्पिटल। उद्देश्य ये है कि we treat the patient By Ayurvedic medicine. 90 percent patient, अगर मैं डेली के 40 पेशेंट देखता हूँ तो 40 में से 38 पेशेंट को मैं दवाई से ही ठीक करता हूँ। मैं दो पेशेंट को ही, मतलब ये समझो कि एवरेजली 5 टू 10 परसेंट लोगों को ही सर्जरी की ज़रूरत हमारे यहाँ होती है, बिकॉज हम लोग मेडिसिन से ही पेशेंट को ट्रीट करते हैं। मैक्सिमम पेशेंट को हम लोग मेडिसिन से ही ट्रीट करते हैं। और लाइफस्टाइल, मैंने जो पहले आपको बताया कि आपके लाइफस्टाइल में जो गड़बड़ी हो रही है उसको कैसे करेक्ट किया। हमारा पहला मोटो रहता है कि जिस कारण से हुआ है, जैसा आयुर्वेद जो बोलता है हेतु उपचार, मतलब बीमारी का कारण ढूंढो, उस पर प्रहार करो तो बीमारी जाएगी। तो ये जो हेतु उपचार होता है वो हम हमारा फोकस रहता है। इसलिए हमारे आने आने हमारे यहाँ आने वाले पेशेंट 90 परसेंट हम लोग मेडिसिन से ठीक करते हैं। आयुर्वेद मेडिसिन हम लोग खुद हमारा रिसर्च मेडिसिन रहता है जिसमें अलग अलग बीमारियों में अलग अलग स्पेशलाइज मेडिसिन बताते हैं। यूजुअली क्या होता है, मार्केट में पाइल्स की ढेर सारी दवाइयाँ है, बवासीर है, अर्शकल्प है, हिता अर्श है, ये है वो है, बट कंपनी कोई एक बीमारी को टारगेट नहीं कर सकती। अब जैसे मैंने बोला कि गुदमार्ग में 50 या बावन प्रकार की बीमारी है, तो क्या कंपनी को पॉसिबल है ये 50 या बावन प्रकार की बीमारी को बीमारी के लिए दवाई बनाना? नहीं है। तो लेकिन मुझे पॉसिबल है, मैं ऐसे कुछ कॉम्बिनेशन बनाता हूँ जो हर बीमारी के हिसाब से अलग अलग कॉम्बिनेशन रहते हैं। तो मेरे पास जो भी मैं पेशेंट देखता हूँ उनको मैं अलग अलग प्रकार के कॉम्बिनेशंस देता हूँ, क्योंकि किसी पेशेंट को एक बीमारी देखता हूँ मैं गुदमार्ग में, किसी पेशेंट को दो बीमारी दिखता हूँ, किसी पेशेंट को चार या पांच बीमारियाँ रहती है, तो उसके अनुसार उसका उपचार होता है। दूसरी बात, हमारे यहाँ हम लोग जहाँ ऐसा लगता है कि पेशेंट को मैंने मेडिसिन दिया, उसको दो महीना डेढ़ महीना जो भी मैं ट्रीटमेंट समझता हूँ वो देता हूँ, लाइफस्टाइल चेंज करने के लिए बोलता हूँ, और उस वक्त अगर पेशेंट ने लाइफस्टाइल चेंज नहीं किया या बीमारी ऐसी ही रही कि लाइफस्टाइल चेंज करने के वो पार हो गई है, बीमारी ज़्यादा मात्रा में बढ़ गई है और उसका उपचार संभव नहीं है, तो ही हम लोग सर्जरी के लिए जाते हैं। अब सर्जरी में हमारे पास अलग अलग टेक्निक है। बीइंग आयुर्वेदिक सर्जन हमारे पास क्षारसूत्र की टेक्निक है जो हम क्षारसूत्र के द्वारा सर्जरी करते हैं। दूसरा, उसके बाद जो टेक्निक आया है that is called as radio frequency. तो रेडियो फ्रीक्वेंसी एक मशीन होती है जिसके द्वारा सर्जरी होती है। एक तीसरी मशीन हो जिसको बोलते हैं B I M, B I M करके हमारे पास मशीन है जिस लोगों से हम लोग सर्जरी करते हैं। चौथा, उसके बाद भी अभी लेटेस्ट ट्रेंड में आया है लेज़र, तो ये लेज़र की मशीन भी हम लोग इस्तेमाल करते हैं और लेज़र के द्वारा हमारे यहाँ सर्जरी होती है। तो ये सभी प्रोसीजर्स जो होती है वो सभी प्रोसीजर पेनलेस है। पेशेंट को आज एडमिट होना है, कल डिस्चार्ज होगा। लोग जो बोलते हैं ना कि हम लोग तो ये अस्पताल में गए थे, सवेरे भर्ती हो गए, शाम को डिस्चार्ज कर लिया, हम लोग गए दो घंटे में हम लोग सर्जरी हो गई, हम लोग वापस आ गए, ये कर सकते हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट बात थी कि आप डॉक्टर की निगरानी में जितना ज़्यादा रहे, क्योंकि कोई भी प्रोसीजर अगर आप सर्जिकल प्रोसीजर कर रहे हो तो आपको एडमिशन की ज़रूरत है, डॉक्टर की निगरानी की ज़रूरत है, तो आपको कम से कम 24 घंटा आपको हॉस्पिटल में रहना चाहिए सर्जरी के लिए। और सिर्फ सर्जरी नहीं तो सर्जरी के बाद Surgery works only fifty percent, fifty percent work रहता है वो सर्जरी के जो वुंड बन गई है गुदमार्ग में उसका मैनेजमेंट। तो उसके लिए पेशेंट को कम से कम दो ढाई महीने तक डॉक्टर के फॉलोअप में रहना चाहिए और वो भी फॉलोअप हम जो लेते हैं तो उसमें भी हम लोग आयुर्वेदिक मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ऑपरेशन के बाद long term allopathic medicine is not indicated. चार पाँच दिन के लिए आप एंटीबायोटिक ले सकते हो, दस पंद्रह दिन के लिए आप एनाल्जेसिक ले सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा अगर आप एनाल्जेसिक लेते हो तो आपको बोन मैरो सप्रेशन होगा, आपको लीवर के प्रॉब्लम होंगे, आपको ब्लड के प्रॉब्लम होंगे, आपको हार्ट के प्रॉब्लम होंगे, ये सभी प्रॉब्लम्स होंगे। इसलिए मेरा मानना है कि आयुर्वेदिक मेडिसिन और post surgery Ayurvedic treatment is the best funda to treat the patient.
क्या कहना चाहेंगे, क्या लगता है?
एक्चुअली ये जो मार्केट में दवाई मिलती है, झोला छाप डॉक्टर जो रास्ते पे बैठते हैं या कुछ लोग अपने पोस्टर, अ, ऑटो पे चिपका के घूमते हैं, बवा, बवासीर का सौ परसेंट इलाज, शर्तिया इलाज, ये टोटली बकवास है। इसका कारण ऐसा है कि जब तक आपका लाइफस्टाइल चेंज नहीं होगा, जब तक आपको बीमारी का डायग्नोसिस नहीं होगा, बीमारी कौन सी है, जैसे कि मैंने बताया गुदमार्ग में पचास प्रकार की बीमारी है। अब समझो कोई डॉक्टर ने आपकी बीमारी की मतलब गुदमार्ग की जांच ही नहीं की तो उसका इलाज संभव कैसा है? फॉर एग्जाम्पल जैसे पेशेंट मेरे यहाँ आता है तो हम लोग पेशेंट का लोकल एग्जामिनेशन करते हैं, मतलब गुदमार्ग को चेक करते हैं। उस वक्त हमारे पास उसके लिए एक लेटेस्ट मशीन है, that is called as anorectal video endoscopy. एक स्पेशलाइज मशीन रहती है, गुदमार्ग में कैमरा पास होता है, कैमरा पास होने के बाद जो भी बीमारी है वो डायरेक्ट tv के स्क्रीन पे दिखती है, मतलब पेशेंट को भी दिख जाती है कि उसकी बीमारी क्या है। जैसे कि गुदमार्ग में चीरे पड़ जाना, गुदमार्ग में अल्सर बन जाना, गुदमार्ग में सूजन आ जाना, गुदमार्ग में मस्से बन जाना, गुदमार्ग में गठाने बन जाना। तो गठाने भी अलग अलग होती है, जैसे कभी कभी गुदमार्ग में कैंसर की गठाने बनती है, कभी पैपिला बनते हैं, कभी पॉलिप बनते हैं, कभी अल्सरेशंस बनते हैं, तो वो भी बीमारियां अलग अलग होती है। तो हर बीमारी का इलाज, हर बीमारी का ट्रीटमेंट भी अलग अलग तरीके से होता है। इसलिए पेशेंट का स्पेसिफिक एग्जामिनेशन, अब ये जगह ऐसी है कि एग्जामिनेशन करने के लिए पेशेंट थोड़ा सा शाय भी रहता है, थोड़ी सी मतलब घबराहट और बाकी चीज़ें भी रहती है कि मैं आपको कैमरा डाल के चेकअप करूँगा तो। और जो ये झोला छाप डॉक्टर पेशेंट को अगर देखते ही नहीं है, उसकी बीमारी को समझते ही नहीं है, उस बीमारी की कोई स्पेशलाइज्ड डिग्री ही उनके पास नहीं है, उन्होंने उसका ज्ञान ही नहीं प्राप्त किया, उसकी एनाटॉमी क्या है, उसकी फिजियोलॉजी क्या है, ड्रग के फंक्शंस क्या है, यही अगर उनको पता नहीं तो वो क्या जांच कर रहे। और जिसको समझता नहीं ना वो सौ परसेंट गारंटी देता है, क्योंकि उसको लगता है बीमारी एक ही है, उसके ये जड़ी बूटी दे दी वही इलाज है। अरे भाई बीमारी एक ही होती और एक ही जड़ी बूटी से अगर उसका इलाज संभव होता तो मेरे जैसे डॉक्टर को आठ साल नौ साल पढ़ाई करने की ज़रूरत क्या होती? मैंने क्यों मेरी ज़िंदगी के बहु-, बहुमूल्य जो समय है वो आठ साल नौ साल पढ़ाई में बत-, बिताया होता? क्यों मैंने एंडोस्कोपी मशीन ली होती? क्यों मैंने लेज़र लिया होता? तो हमारे दर्शकों को भी मैं अनुरोध करना चाहता हूँ कि उनको भी थोड़ा समझने की ज़रूरत है कि हमने कहाँ जाना चाहिए, हमारा शरीर हमने किसके तरफ देना चाहिए, क्योंकि definitely if you are going to any doctor that means आप अपनी बॉडी किसी डॉक्टर के सुपुर्द कर रहे हो कि डॉक्टर साहब आप बताएं कि मैं क्या खाऊं या मुझे ऑपरेशन करना है, तो आप कोई झोलाछाप डॉक्टर के पास जाके या जो भी डॉक्टर पढ़े लिखे नहीं है उनके पास जाके कोई तो धागा बांध के अगर आप सर्जरी कर रहे हो तो दैट इज़ टोटली रॉन्ग, क्योंकि सामने वाले को बीमारी का पता ही नहीं है, बीमारियां कितने प्रकार की होती है, क्या करना चाहिए। मेरे पास इतने सारे पेशेंट्स आते हैं जिनकी दो दो तीन तीन बार सर्जरी कर चुके होते हो, तो वो सर्जरी करने के बाद भी उनको दोबारा होता। अब सबसे महत्वपूर्ण बात है, बात हम जानना चाहेंगे कि पेशेंट का एक बार ऑपरेशन करने के बाद दोबारा उसका ऑपरेशन करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? बहुत कॉमनेस्ट कॉज, बहुत कॉमनेस्ट सवाल है ये पेशेंट के लोगों के मन में। मेरी भी ओपीडी में मैं 40 पेशेंट डेली देखता हूँ, तो मेरी भी ओपीडी में पेशेंट आने के बाद अगर मैं उसको सजेस्ट करता हूँ कि भाई देखो आपका ऑपरेशन, आपको ऑपरेशन ही करना पड़ेगा क्योंकि बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। पेशेंट का एक ही सवाल रहता, डॉक्टर साहब ऑपरेशन करूँगा तो फिर गारंटी है दोबारा नहीं होगा? तो मेरा उससे एक ही आंसर रहता है, बिल्कुल ऑपरेशन करने के बाद दोबारा नहीं होगा, ये मेरी गारंटी, लेकिन मैं जो बातें बता रहा हूँ वो बातों को अगर तुम पालन करोगे तो ही गारंटी है। क्यों? क्योंकि बीमारी का कारण क्या है? आपका लाइफस्टाइल। मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि ये जो बीमारी होती है ये आपके लाइफस्टाइल, आपको मूलतः शरीर में कौन सी कौन सी व्याधियां है उसका कॉम्प्लिकेशंस है। तो जब तक मूलतः व्याधि को हम ढूंढेंगे नहीं, जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग मानते हैं कि एक आध पेशेंट को पेट का प्रॉब्लम है, अब जब तक उसका पेट का प्रॉब्लम ही सॉल्व नहीं होगा तब तक पेट के कॉम्प्लिकेशन के कारण उसका बवासीर हो रहा है या पाइल्स हो रहा है या फिशर हो रहा है, तो वो पेशेंट का क्या करना है, हमको पहले पेट का प्रॉब्लम सॉल्व करना है। जब तक वो पेशेंट का पेट का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, वो जो गुदमार्ग में उसके कॉम्प्लिकेशन हुई है वो बार बार होते रहेंगे, तो उसका पेट का प्रॉब्लम सॉल्व करना जरूरी है। समझो कि एक आधा पेशेंट का पाइल्स होने का कारण उसका मोटापा है, या उसका कोई लीवर डिसीज है, या उसका कोई कार्डियक प्रॉब्लम है, या आ, कोई साइकोटिक डॉक्टर के पास साइकोटिक प्रॉब्लम्स के लिए वो मेडिकेशन ले रहा है, उसके कारण होना रहा कॉन्स्टिपेशन है, या जो भी उसका रूट कॉज है, जब तक हम ये फाइंड आउट नहीं करेंगे और ये फाइंड आउट न करते बगैर पेशेंट आया, मस्सा दिखा, हमने ऑपरेशन करके निकाल दिया, बोले कि ठीक है तुम्हारा ऑपरेशन हो गया तुम जाओ, तो इस केस में क्या होगा, उसके जो प्रॉब्लम्स थे, जो बेसिक प्रॉब्लम्स थे जिसका ये कॉम्प्लिकेशन था, piles is not a special disease, not a single disease, this is the complication of other disease. आपको जो भी अदर बीमारी है, मतलब कि आपको अगर कॉन्स्टिपेशन है उसके कारण आपको पाइल्स हुआ है, सोचो कि आपको क्रॉन डिसीज है, आपको अल्सरेटिव कोलाइटिस है, आपको स्ट्रेनिंग करने की आदत है, या कुछ प्रेगनेंसी है, या जो भी कोई आपको सेकेंडरी प्रॉब्लम्स है उसके कारण अगर आपको पाइल्स हुआ है, तो पहले उन कारणों का उपचार करना जरूरी है, तभी आपको पाइल्स का प्रॉब्लम जाएगा। तो हमारे यहाँ मैं पेशेंट को हमेशा अनुरोध करता हूँ कि आपको जब भी पाइल्स का प्रॉब्लम हो आपने स्पेशलिस्ट के पास ही जाना चाहिए। जनरल फिजिशियन के पास जाके या जनरल सर्जन के पास जाने के बाद वो लोग जो भी है वो आपको एक जनरलाइज एडवाइस देंगे। स्पेशल चेकअप जब तक होता नहीं है पेशेंट का तब तक उसका प्रॉपर इलाज संभव नहीं है। अब अगर हम लोग मतलब सर्जरी की बात करेंगे तो <clears throat> कुछ मतलब कुछ इंस्ट्रूमेंट, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट कुछ स्पेशलाइज बीमारियों के लिए ही इस्तेमाल होते हैं, जैसे लेज़र कुछ स्पेसिफिक बीमारियों में इस्तेमाल होगा, थ्रेड कुछ स्पेसिफिक बीमारियों में इस्तेमाल होगा, आईआरसी या रेडियो फ्रीक्वेंसी या बीआई मशीन कुछ स्पेसिफिक बीमारियों में ही इस्तेमाल होगा। ऐसा नहीं कि मैंने एक मशीन ले ली और उसी मशीन से मैं सब कुछ कर रहा हूँ। तो इसलिए ये समझने की ज़रूरत है कि आप किस डॉक्टर के पास जा रहे हैं, आप क्या ट्रीटमेंट कर रहे हैं, आपका चेकअप किस प्रकार से हो रहा है। तो ये सभी बातें सर्जरी के बारे में महत्वपूर्ण है। नियर अबाउट हम लोग अभी तक बारह हज़ार पाँच सौ इकहत्तर सर्जरी कर चुके हैं। मेरे साथ आ, मेरी वाइफ डॉक्टर मिसेस लता काले, आ, वो भी गुदरोग सर्जन है और हम लोग, हमारा पेयर, हमारा कपल पिछले तेईस सालों से हम लोग इस फील्ड में काम कर रहे हैं। और मैक्सिमम जो फीमेल पेशेंट्स है वो मैडम की तरफ से बेनिफिट होता है उनको, मैडम की तरफ से उनकी ट्रीटमेंट होती है। जो मेल पेशेंट है वो मैक्सिमम मैं ट्रीट करता हूँ। तो उसमें ऐसा है कि हम लोग, जैसा कि हम लोग पाइल्स का ट्रीटमेंट हम लोग पहले से करते आ रहे हैं। मेरा बेसिकली पहले बीएमएस हो चुका है, उसके बाद मैं आयुर्वेद में, उसके बाद मैंने एमएस किया, उसके बाद मैंने स्पेशलाइज और एनोटल स्पेशलाइजेशन किया केआरडी करके। तो हम लोग पिछले तेईस सालों से गुदरोग सर्जरी ही करते आ रहे हैं, गुदरोग के लिए मेडिसिन देते आ रहे हैं। लेकिन हम लोगों का साथ में पैरेलल स्टडी भी है। हमारे यहाँ पे हम लोग किडनी स्टोन के लिए ट्रीटमेंट देते हैं, हम लोग इनफर्टिलिटी पर ट्रीटमेंट देते हैं, जैसे कि किसी का मैरिज हुआ है और दाम्पत्य जीवन में वो लोग खुश नहीं है तो उनके लिए भी हम लोग ट्रीटमेंट देते हैं। साथ ही साथ में हम लोग ओबिसिटी सेंटर भी चलाते हैं, मतलब वेट लॉस। क्योंकि जैसा मैंने आपको पहले बताया है कि पाइल्स जो है that is called as lifestyle disorder. तो वेट गेन क्या है? वेट गेन भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर ही है। हमारा वेट क्यों बढ़ा है? जिस प्रकार से हमारा वेट बढ़ा है उस प्रकार से हमको वेट लॉस भी करना है। तो वेट लॉस सेंटर भी हम लोग चलाते हैं कि how to do weight loss, उसके ऊपर भी हमारा रिसर्च है, उसके ऊपर भी हम लोग काफ़ी पेशेंट हमारे यहाँ पे आके वेट लॉस उन लोग कर चुके हैं। किडनी स्टोन की मरीज भी मैं पिछले बाईस तेईस साल से देख रहा हूँ, तो उसके वो सब्जेक्ट पर भी मेरा आ, मतलब रिसर्च रह चुका है। तो इन सभी पेशेंट पर हम लोग काम करते हैं। मैडम जो है वो स्पेशलाइज वेट लॉस पर भी काम करती है, मैडम सर्जन भी है तो वो भी उसके लिए काम करती है, और साथ साथ में वेट लॉस पर भी मैडम का काम होता है। देखो, वेट लॉस के लिए मशीन्स तो है, बट मुझे ऐसा लगता है कि मशीन का रोल जो है हमारे बॉडी में वेट लॉस करने के लिए it is merely ten percent. अगर हम देखा जाए तो वेट लॉस के लिए हम लोग सिर्फ टेन परसेंट ही मशीन को जिम्मेदार मानते। पेशेंट मेरे यहाँ सिर्फ आके कंसल्टेशन अगर मैं देता हूँ, पेशेंट को अगर प्रॉपर चीज़ें समझाता हूँ कि लाइफस्टाइल में क्या क्या प्रॉब्लम्स है, उनका लाइफस्टाइल कैसा सुधारना है, उनको कितने बजे सोना है, कितना सोना है, कितना खाना है, क्या खाना है। बहुत से लोगों को देखा मैंने कि वेट लॉस करना है तो उपवास करना है, वेट लॉस करना है तो एक टाइम ही खाना है, तो बहुत बहुत वेट लॉस करना है तो वो दौड़ना चालू कर देते हैं। तो ये जो चीज़ें होती है वो सभी गलत तरीके से होती है। बॉडी का कैलकुलेटेड एक मेजरमेंट रहता है, और उसके हिसाब से बॉडी को कैलोरी प्रोवाइड की जाती है। हमारे बॉडी के माइक्रो न्यूट्रिएंट के साथ में हम लोगों को मैक्रो न्यूट्रिएंट्स के बारे में भी सोचा जाता है। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स मतलब हमने कितना फैट लेना चाहिए, हमने कितना कार्बोहाइड्रेट लेना चाहिए, हमने कितना प्रोटीन लेना चाहिए आपके। और सबसे पहले पेशेंट अगर मेरी अगर वेट लॉस के लिए आता है तो हम लोग पहले पेशेंट के पैरामीटर्स चेक करते हैं। मतलब पेशेंट को कोई सेकेंडरी डिसीज है क्या, जैसे कि पेशेंट के वेट गेन का कारण क्या है, प्रेगनेंसी वेट गेन है पेशेंट का, लाइफस्टाइल प्रॉब्लम है उसको, या उसके बॉडी में हार्मोनल चेंजेस है। ये जो हम लोग यूट्यूब पे देखते हैं या फिर जनरलाइज हम लोग इधर उधर सुनते रहते हैं कि ये ये एक्सरसाइज कर रहा तो वेट लॉस हो गया, ज़रूरी नहीं कि आपका एक्सरसाइज करने से ही वेट लॉस हो, एसोसिएटेड काफ़ी कुछ बातें रहती है। अगर आपका बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस हो रहा है, आपका आपको थायराइड का प्रॉब्लम है, पिट्यूटरी ग्लैंड डिसफंक्शन है आपको, या ग्रोथ हार्मोन का प्रॉब्लम है, या जो भी ऐसे कुछ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स अगर आपको हो, आप अल्कोहल लेते हो, तो इन चीज़ इन चीज़ों से अगर आपको वेट गेन हो रहा है तो वो वेट लॉस करने के लिए उन उनका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। आपका लाइफस्टाइल डिसऑर्डर है, आपका ईटिंग डिसऑर्डर्स है, या आपको कोई सेकेंडरी डिसीज़ है, उसके कारण अगर आपका वेट गेन हुआ है तो उसका कारण ढूंढना पड़ेगा। तो वेट लॉस की जो जर्नी है वो भी दो दिन में नहीं होती। और हम लोग जो यूट्यूब पे देखते हैं ना, सात दिन में दो किलो वजन घटाइए, पंद्रह दिन में पंद्रह किलो वजन घटाइए, ये भी टोटली रॉन्ग है, ये कंसेप्ट भी रॉन्ग है। इसका जूस पियो, उसका जूस पियो, इससे वेट लॉस होता है, दिस इज टोटली रॉन्ग. तो आ, मेरा मानना यही है कि आप डॉक्टर के पास जाइए, फिजिशियन के पास जाइए, न्यूट्रिशनिस्ट के पास जाइए, डाइटिशियंस के पास जाइए, या आपके आसपास में जो भी फिजिशियन वेट लॉस के लिए काम करते हैं उनसे आप कंसल्ट कीजिए और उनसे परामर्श लेके अपने वेट लॉस की ट्रीटमेंट करना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वेट लॉस कभी भी ऐसा नहीं होता कि मैंने एक महीने में पंद्रह किलो कम किया। अगर आप एक महीने में पंद्रह कम पंद्रह किलो कम कर रहे हैं तो आप अपने बॉडी के साथ खिलवाड़ कर रहे हो। एक महीने में अगर आप दो किलो वेट लॉस कर रहे हैं, डेढ़ किलो वेट लॉस कर रहे हैं, दैट इज़ इनफ. तो आपको कभी ऐसा लगेगा नहीं कि आपका वेट लॉस हुआ है। तो वेट लॉस जर्नी भी बहुत महत्वपूर्ण है और डॉक्टर के परामर्श से ही आपको वो करना है। ज़रूरी नहीं कि आप डॉक्टर से विजिट करके उनके कोई मशीन का इस्तेमाल करके आपके करना चाहिए। मैं मैक्सिमम कंसल्टेशन करता हूँ, पेशेंट को कन्विंस करता हूँ और फ्यू सम सिंपल ड्रग्स रहते हैं एक दो आयुर्वेदिक के जो मैं पेशेंट को प्रोवाइड करता हूँ और I have seen a fantastic result about the weight loss. मैंने ये से देखा है कि बारह महीने पेशेंट का चौबीस किलो वेट लॉस हुआ है, लेकिन बारह महीने में। तो दैट इज़ इंपॉर्टेंट कि हम लोग एक महीने में डेढ़ या डेढ़ किलो या दो किलो ही वेट लॉस करें। हम लोग एक्चुअली तेईस साल से काम कर रहे हैं। काफ़ी मेरे इंटरव्यूज़ भी आते हैं, लोग लोगों का काफ़ी अच्छा रिस्पांस है, पेशेंट लोग बहुत अच्छा मानते हैं, पेशेंट लोगों को बहुत अच्छा रिलीफ होता है, काफ़ी फेथ है पेशेंट लोगों का हम पे।
तो और समस्या ये होती है कि हमारे पास समय बहुत कम होता है, इसलिए हम लोगों ने हमारे यहाँ अपॉइंटमेंट ली जाती है। बाय अपॉइंटमेंट ही पेशेंट हमारे पास आते हैं, डायरेक्टली पेशेंट को एंटरटेन नहीं होता। एक आधा पेशेंट अगर बाहर गांव से आ गया तो ही इमरजेंसी में हम लोग उसको देखते हैं, अदरवाइज़ बाय अपॉइंटमेंट ही काम होता है। Nine four two three one zero five eight two four अगर आप स्क्रीन पे देखना चाहोगे तो ये हमारे रिसेप्शन का नंबर होता है। पेशेंट फर्स्ट टाइम जब आता है तो हम लोग उसको थरोली पेशेंट की हिस्ट्री लेने के बाद उसका प्रॉपरली एंडोस्कोपी मशीन के द्वारा पेशेंट का एग्जामिनेशन करते हैं। एक अप्रॉक्सीमेट तीन सवा तीन हज़ार रुपये खर्चा आता है एंडोस्कोपी करने के लिए पेशेंट को। और वो एग्जामिन होने के बाद पेशेंट का हम लोग डायग्नोस करते हैं कि पेशेंट को बीमारियां कितनी हैं, एक है, दो है, तीन है, चार है। उसके बाद हम पेशेंट को डायग्नोसिस बताते हैं कि भाई आपको ये हुआ है। और इसी दरमियान पेशेंट भी खुद अपनी बीमारी tv के स्क्रीन पे देखता है कि पेशेंट को गुदमार्ग में चीरा हुआ है क्या, गुदमार्ग में मस्से बने हुए हैं क्या, सूजन है क्या, ब्लीडिंग है तो कारण क्या है। तो ये पेशेंट को प्रॉपरली समझा के और पेशेंट खुद tv पे देखता है तो पेशेंट को समझ में आ जाता है कि हाँ मुझे यहाँ से ब्लीडिंग हो रहा है। तो फिर पेशेंट को समझाया जाता है कि ब्लीडिंग का कारण ये है, तो आपको लाइफस्टाइल में ये चेंजेस करना है। और मैक्सिमम टाइम 99% हम लोग टोटली आयुर्वेदिक मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। हाँ, पेशेंट को पेन है या एब्सेस हुआ है, मतलब पस आ रहा है गुदमार्ग में, ऐसे कंडीशन में एक दो दिन का एंटीबायोटिक हम लोग प्रेफर करते हैं। और उसके हिसाब से पेशेंट का ब्लड टेस्ट करके जो भी हमारे पास डेट्स अगर अवेलेबल है, पेशेंट को ऑपरेशन करने की ज़रूरत है तो वो डेट दी जाती है और अकॉर्डिंगली उसकी सर्जरी की जाती है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.